हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी फ्रेंड्स? होप सो आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैं आपको दिखा रही हूँ ये सोसाइटी है और मैं कहाँ पर हूँ, मैं आई हुई हूँ अपने मायके और जयपुर। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं यहाँ का आपको home tour करवाऊँ। तो चलिएगा, बने रहिएगा मेरे ब्लॉग में। और हाँ, अगर मेरे पेज को फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट करते रहिएगा। तो चलिए मैं आपको आज दिखाती हूँ, ये पूरी सोसाइटी है और पॉश एरिया है, काफ़ी वीआईपी लोग रहते हैं यहाँ पर, तो उनमें से एक हम भी हैं। <laughs> I am just kidding, क्यों नहीं है, कॉन्फिडेंस होना चाहिए। तो चलिए मैं आ चुकी हूँ आपको पूरा home tour करवाने के लिए, आपको पूरा घर दिखाने के लिए। तो सबसे पहले नमस्कार और आइए मेरे साथ बने रहिएगा मेरे ब्लॉग में। तो ये एंट्री गेट है और इस एंट्री गेट पर लाइटिंग बहुत सारी है। तो टाइम हो चुका है शाम का, तो इवनिंग में मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। और चलिए ये मेन गेट है और यहाँ से एंट्री करते ही ड्राइंग रूम आता है और ड्राइंग रूम में रखा हुआ है डाइनिंग एरिया और साथ में है ओपन किचन। बहुत ही अच्छा है, सभी बैठे हुए हैं। और ये देखिएगा, हम लोग अभी नीचे ग्राउंड फ्लोर पर हैं, तो साथ में अटैच है ड्राइंग रूम के ही किचन, जो कि काफ़ी बड़े स्पेस पर फैला हुआ है और मॉडर्न किचन है, काफ़ी अच्छा है, बहुत खूबसूरत डेकोरेट किया गया है और इंटीरियर बहुत ही शानदार है। आपको दिखाना चाहूँगी, कलर कॉम्बिनेशन बहुत शानदार है, तो बहुत ही सुंदर लगा। मैं सही बताऊँ तो ये मेरी सिस्टर का घर है और मेरा एक तरीके का मायका भी है। तो बिल्कुल ड्राइंग रूम के साथ अटैच है बाथरूम, जो कि बहुत बड़ा स्पेस है और वॉशरूम भी है। तो देखिएगा काफ़ी बड़े स्पेस में है और जस्ट ड्राइंग रूम के साथ अटैच है एक बड़ा ही रूम, जो कि बेडरूम कहा जाता है। और अभी ऑलमोस्ट काम कंप्लीट हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा रह चुका है। तो यहाँ पर गेस्ट वगैरह के लिए रूम बनाया गया है और उसके साथ में अटैच है बालकनी। बालकनी में मेरी सिस्टर के प्यारे प्यारे रैबिट रखे हुए हैं जो उन्हें बहुत पसंद है और इस तरीके से केज हमने ला के रखा है उन्हें। तो शाम के टाइम हम केज में रख देते हैं, फिर हम दिन में इन्हें ओपन कर देते हैं। तो चलिए अब आइएगा बाहर, मैं आप दिखाती हूँ। सब लोग बैठे हुए हैं, हंस रहे हैं कि कर क्या रही है, लेकिन आज मैं आपको home tour करवा रही हूँ दोस्तों। तो चलिए मेरे साथ हम चलते हैं फर्स्ट फ्लोर पे। तो फर्स्ट फ्लोर पे एंट्री करते ही आपको प्यारा सा सुंदर सा मंदिर दिखाई देगा, जो कि खूबसूरत लग रहा है। और हमेशा मंदिर उत्तर दिशा में रखते हैं, तो वही हमने भी किया हुआ है। तो सबसे पहले तो प्रणाम, जय माता दी कहना चाहूँगी। आप सभी भी कमेंट करके जय माता दी कह सकते हैं। और जस्ट मंदिर के पास में ही एक रूम है, ये काफ़ी बड़े स्पेस पे बनाया गया है, देखिए बहुत शानदार है और काफ़ी बड़ा भी है। डबल बेड होने के बावजूद भी इतना स्पेस है। और साथ में है बालकनी, और बालकनी में भी काफ़ी अच्छा खासा स्पेस दिया गया है। तो यहाँ पर हम धोते हैं कपड़े और स्मार्ट मशीन रखी हुई है और लाइटिंग यहाँ पर है। और आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, जो शीशे लगाए हुए हैं, शीशे का जो दरवाज़ा डोर बनाया गया है वो साउंड प्रूफ है। आई I mean mean, वहाँ पर कोई भी साउंड नहीं आता अंदर की तरफ। हालांकि शीशे होने के बावजूद भी तो आवाज़ तो आती है, लेकिन ये साउंड प्रूफ मिरर है।
और साथ में है रूम के अटैच में है ड्रेसिंग रूम, जहाँ पे आप अपना मेकअप आप तैयार हो सकते हो। और मैं भी होती ही हूँ ऑलमोस्ट यहीं पर। और जस्ट साथ में है वॉशरूम, कमरे के अटैच में है वॉशरूम। तो चलिएगा, आइए मेरे साथ, मैं आपको नेक्स्ट रूम में लेकर चलती हूँ। उससे पहले मैं आपको बालकनी दिखाती हूँ। Because of ये कॉर्नर का मकान है तो थ्री साइड ओपन है और बालकनी दी हुई है। तो आप देखिए बालकनी का भी स्पेस काफ़ी बड़ा दिया गया है, खूबसूरत है, सुंदर है, अच्छा लगता है।
तो चलिए, लिफ्ट तो नहीं है लेकिन मैं स्टेयर्स पर दौड़ दौड़ कर भाग रही हूँ, I mean भाग कर जा रही हूँ छत पर। तो आपको टेरेस दिखाना चाहूँगी। टेरेस पर भी काफ़ी बड़ा स्पेस है, टू साइड टेरेस है और वन साइड टेरेस मैं आपको दिखाना चाहूँगी। और सबसे मेन चीज़ क्या है, ये सबसे खूबसूरत मुझे लगा है झूमर, जो कि बिल्कुल बीचों बीच है। यहाँ से हम देखते हैं नीचे की तरफ तो पूरा डाइनिंग एरिया भी दिखता है, ओपन है because of जो स्टेयर्स हैं वो बीच में है ही लगाए हुए हैं, बाहर से नहीं है। तो ये खूबसूरत नज़ारा बहुत ही प्यारा लगता है देखने में लुक वाइज। और ये है टेरेस, वन साइड टेरेस है, आप देखिएगा काफ़ी बड़ी है और अच्छी भी है, ठंडे ठंडे हवा चल रही है। साइड में हम इस तरफ जाते हैं तो बालकनी है और उस तरफ भी टेरेस है, तो दो साइड में टेरेस है। और एक चीज़ बताऊंगी, सोसाइटी है, यहाँ सबके प्लॉट हैं जो एक ही आ, उसमें डिज़ाइन में बने हुए हैं और बहुत सुंदर लगता है, खूबसूरत लगता है यहाँ से देखने में। फ्लैट ही फ्लैट है चारों तरफ, अभी कुछ फ्लैट बन भी रहे हैं। तो भाई मुझे तो बहुत शानदार रहा क्योंकि मुझे इनवाइट किया गया था इस नए मकान के लिए कि आप आइएगा और देखते हैं। तो मुझे तो बहुत खूबसूरत लगा, सच कहूँ तो मैं home tour किए बिना रह नहीं पाई।
तो फाइनली आपको home tour पसंद आया होगा। ये मेरा दीदी का घर है, मैंने जैसा कि आपको बताया, और मेरा मायका भी है और मुझे बहुत खुशी हुई, घर नया लिया है, शिफ्ट किया है। तो होप सो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करते रहिएगा। ऐसे ही व्लॉग मैं आपको दिखाती रहूँगी। तब तक के मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, have a nice day, take care of yourself. और हाँ, मेरे पेज को ज़रूर फॉलो कर लीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, आप लोग करते नहीं हैं, कमेंट्स लाइक करते रहिएगा।